दोस्तों, छत्तीसगढ़ी फिल्म sarai का यह तीसरा हफ्ता चल रहा है और अभी भी यह फिल्म टॉकीजों में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रही है। दोस्तों, इस फिल्म को दर्शक इतना क्यों पसंद कर रही है, इसका मुख्य कारण है इस फिल्म की कहानी। फिल्म की कहानी कुछ इस प्रकार है। anand manikpuri जो कि एक यूट्यूबर है और वह अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए घूम घूम कर व्लॉग बनाता है। इसी बीच आनंद को इस फिल्म की हीरोइन अनीता से प्यार हो जाता है। दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं। वहीं बात जब इनकी शादी तक पहुंचती है तब अनीता के पिताजी, जिन्हें सिर्फ सरकारी नौकरी वाला दामाद चाहिए, इस कारण यह शादी रुक जाती है। आनंद जो कि अनीता से शादी ना करने के कारण बहुत परेशान चल रहा होता है, उसे sarai डी के बारे में पता चलता है, जहां मान्यता है कि sarai के जंगल में एक सफ़ेद पत्थर है जहां कोई भी मन्नत मांगने से वह पूरी हो जाती है। यह सुनने के बाद आनंद अपने दोस्त नवरंग यादव के साथ उस जंगल की ओर निकल जाता है। उसके बाद यह पारिवारिक ड्रामा कॉमेडी फिल्म एक हॉरर फिल्म में तब्दील हो जाती है और ऐसी ऐसी घटनाएं होती है जिसे देखकर आनंद और उसका दोस्त दोनों बुरी तरह घबरा जाते हैं। उसके बाद उनका जो रिएक्शन होता है वह देखने लायक होता है। दोस्तों, इस फिल्म में आगे और क्या-क्या होता है यह देखने के लिए आपको अपने नज़दीकी सिनेमाघर में जाना होगा। दोस्तों, इस फिल्म की अच्छी बात यह है कि फिल्म में भर भर के गाने डालकर इस फिल्म की कहानी के साथ खिलवाड़ नहीं किया गया है। इस फिल्म में मात्र तीन गाने हैं जो कि आपको निराश नहीं करेगी। दोस्तों, बात करें इस फिल्म की कमियों के बारे में तो यह फिल्म थोड़ी और छोटी की जा सकती थी या स्क्रीन प्ले को और बेहतर किया जा सकता था। कहीं-कहीं फिल्म में कलर करेक्शन में भी गड़बड़ी दिखी या पर्दे के वजह से भी ब्राइटनेस कम नजर आया या कहा नहीं जा सकता। और फिल्म में जूनियर मिथुन कहीं-कहीं हमें खूब इंटरटेन करते हैं तो कहीं-कहीं एक ही डायलॉग से वह बार-बार बोलकर हमें इरिटेट भी करते हैं। कुल मिलाकर इस फिल्म में जूनियर मिथुन को काफी नोटिस किया जा रहा है और यह उनके करियर के लिए बहुत अच्छी बात है। और रही बात ओवरऑल इस फिल्म की, तो यह फिल्म बहुत अच्छी है और यकीन मानिए यह फिल्म आपको निराश नहीं करेंगी। दोस्तों, इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और छत्तीसगढ़ी फिल्मी जगत से जुड़ी नई नई जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। अपना और अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद।